स्वागत और अभिनंदन आप सभी का दृष्टि की इस PCS सेगमेंट के अंदर दोस्तों, और मैं डॉक्टर अजय सिंह। आज हम लोग जो आमने सामने हुए उसका मुख्य उद्देश्य UPPCS के अंदर सामान्य अध्ययन के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी यानी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर 2018 में प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों के लिए हम सॉल्यूशन करने के लिए आमने सामने हुए। यानी कि 2018 के अंदर विज्ञान और टेक्नोलॉजी के सेगमेंट में जितना आपके प्रश्न आया है आपके एग्जाम के अंदर, उसके हम सॉल्यूशन के लिए सामने, और साथ ही साथ मैं आपको बताऊं कि सही ऑप्शन के साथ तीन ऑप्शन और भी रहते हैं तो हम उनको भी साथ करेंगे ताकि आगे चल करके वो आपको ज़्यादा लाभ दे सके। हो सकता है कि उनमें से कोई प्रश्न पड़ जाए या हो सकता है आपका बेस बनने के लिए वहां पर काम करे वो, तो वो सब चीज़ें जो है आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। तो हम स्टार्ट करते हैं। चलिए, पहला प्रश्न, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय विकिरणों में से किसकी ऊर्जा अधिकतम होती है? यानी कि पहली बात तो क्या है कि विद्युत चुंबकीय विकिरण यानी विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। दूसरा जो है किसकी ऊर्जा अधिकतम है, वहां एनर्जी किसकी ज्यादा है, वो ये पूछना चाह रहा है। और आपको कुछ तरंगों के नाम दिए हैं जिसको वो दृश्य प्रकाश, अवरक्त किरणें, पराबैंगनी किरणें और एक्स किरणें। दोस्तों ये सब की सब जो है आपकी अयांत्रिक तरंगें होती हैं, अयांत्रिक तरंगें होती हैं, यानी इनको चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। और इनकी अगर मैं बात करूं क्रम से लिखने की, तो सबसे पहले आती है इसके अंदर कॉस्मिक तरंगें, कॉस्मिक तरंगों के बाद में गामा तरंगें, गामा तरंगों के बाद में <clears throat> पराबैंगनी तरंगें, पराबैंगनी तरंगें, और फिर आती है आपकी एक्स तरंगें। एक्स तरंगों के बाद में दृश्य प्रकाश, दृश्य प्रकाश, दृश्य प्रकाश आ रहा है। उसके बाद अवरक्त तरंगें, अवरक्त तरंगों के बाद में सूक्ष्म तरंगें, और फिर आती हैं रेडियो तरंगें।
रेडियो तरंगे। ठीक है दोस्तों, अच्छा मजे की बात यह है कि ये सब ऊपर से नीचे की तरफ जो आ रही हैं, इनका जो तरंग दैर्ध्य है, वेवलेंथ, वो कम से अधिक की तरफ आ रहा है, यानी लैम्डा ऊपर कम है और नीचे चलते हुए लैम्डा जो है आपका ज्यादा हो रहा है। यानी तरंगों की तरंग दैर्ध्य जो है, वेवलेंथ है जो है, ऊपर से नीचे की तरफ जो है कम से अधिक हो रही है। और अगर तरंग दैर्ध्य का मैं अगर रिलेशनशिप करूं फ्रीक्वेंसी से, आवृत्ति से, तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है ये आपका। <clears throat> अगर ये कम है तो ये ज़्यादा हो जाएगी, और अगर ये ज़्यादा है तो ये कम हो जाएगी। अगर ऊपर से नीचे की तरफ ये कम हो, ज़्यादा हो रही है तो इसका मतलब आवृत्ति जो है आपकी कम हो जाएगी। और आवृत्ति जो है अगर कम हो गई फ्रीक्वेंसी, तो इस आवृत्ति के कम होने की वजह से इसकी ऊर्जा कम हो जाएगी, क्योंकि जितनी ज़्यादा आवृत्ति होगी, जितनी ज़्यादा आवृत्ति होगी उतनी ही उसके अंदर, किरण के अंदर जो है, रेडिएशन के अंदर शक्ति होगी, पावर होगी, यानी ऊर्जा होगी वहां पर। तो आवृत्ति अगर नीचे की तरफ आपकी आवृत्ति जो है वो आपकी कम हो रही है, यानी ये बढ़ रहा है तो ये कम हो रही है, तो इसकी ऊर्जा भी कम हो जाएगी नीचे की तरफ। अगर ऊर्जा कम हो रही है तो इनकी पेनिट्रेशन पावर यानी भेदन क्षमता भी इसकी जो होती है वो कम हो जाती है। तो अगर मैं इनकी देखूं अधिकतम ऊर्जा किसकी होगी, तो जो ऊपर होगा इनमें से सबसे ऊपर वह आपका अधिक ऊर्जा वाला होगा, क्योंकि उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी, ज्यादा होगी। उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी, ज्यादा। उसकी तरंग दैर्ध्य कैसी होगी, कम होगी, इस वजह से उसकी आपकी ऊर्जा ज्यादा होगी। तो हम देखें जरा, आ, हमारे पास में पराबैंगनी किरणें ऊपर हैं, क्या गामा किरणें हैं? नहीं है। तो उससे पहले पराबैंगनी किरणें और एक्स तरंगे, एक्स तरंगे और पराबैंगनी तरंगे हमारे पास में आ रही हैं दोस्तों। तो यहां पर समस्या जो है वो आपकी ऊपर हो रही है। लेकिन ध्यान दीजिए, आपकी कुछ वेज के अंदर जो आपकी पराबैंगनी किरणें हैं वो एक्स तरंगों से ऊपर रखी जाती है कई बार। ठीक है, इसको थोड़ा सा यहां पर देखिए, कई वजहें ऐसी हैं जिसकी वजह से इसको ऊपर रखा जाता है आपका। ठीक है, तो उसको ऊपर रखने के कारण जो होगा, आपकी एक्स तरंगें ऊपर हो जाएंगी और पराबैंगनी किरणें नीचे हो जाएंगी। और इसकी वजह से ही एक्चुअल में कई बार स्पेक्ट्रम के अंदर बहुत मामूली से अंतर के कारण इस प्रकार से स्पेक्ट्रम को बदलते हैं। तो जब स्पेक्ट्रम बदल गया तो एक्स तरंग ऊपर की तरफ चलेगी, गामा से जस्ट ठीक नीचे, और एक्स के नीचे पराबैंगनी है, तो अब भी यही चीज जो है वापस चल रही है। तो यहां पर होगा क्या दोस्तों कि एक्स तरंग जो है वो बीट कर जाएगी पराबैंगनी तरंगों को, और आंसर क्या हो जाएगा आपका एक्स किरण। एक्स किरण की पावर जो होती है ज्यादा पेनिट्रेशन वाली होती है, ज्यादा पेनिट्रेशन वाली होती है। अधिकांश किताबों में आपको वो मिलेगा, लेकिन ये आपका सही क्रम है, गामा के बाद एक्स और उसके बाद पराबैंगनी किरणें होती हैं। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा इसको ध्यान रखिए। तो यहां पर ऊर्जा किसकी ज्यादा है? एक्स किरणों की ज्यादा है। यहां पर एक्स किरणों की ऊर्जा ज्यादा है क्योंकि उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, उसकी तरंग दैर्ध्य छोटी है। तो आपको ये सारा रिलेशनशिप इसके साथ काम करने के लिए होगा, और आंसर क्या होगा आपका? एक्स तरंगे। ठीक है, दृश्य प्रकाश एकमात्र प्रकाश है जो हमें दिखाई देता है। अवरक्त तरंगे जो प्रकाश के जस्ट नीचे हैं, इंफ्रारेड बोलते हैं, इनकी वजह से आपके सीसीटीवी कैमरास के अंदर इसको काम, रात को कोई फिल्म बनानी हो तो आपके इसी तरंगों के अंदर उसको फिल्माया जाता है। सब ब्लैक एंड व्हाइट दिखता है, लेकिन वास्तव में व्यक्ति या जानवर उसमें दिख जाता है। पराबैंगनी किरणें लाभदायक भी होती हैं और हानिकारक भी होती हैं। लाभदायक होती है कि विटामिन डी का निर्माण करती है ये, और पानी में बैक्टीरिया को मारने के काम आती है। जबकि हानिकारक ये है कि आंखों को प्रभावित करती है और त्वचा के कैंसर को करवाती है ये। ठीक है, और ये सारा काम। और एक्स तरंगे, एक्स तरंगे देखो रेडियोलॉजी के अंदर काम में आती हैं, रेडियोग्राफी करने के लिए, प्लस किसी भी सामान में मेटल के वेपन का डिटेक्शन करने के लिए इसको काम में लेते हैं। इसीलिए एक्स किरणों वाला बॉक्स जो होता है वो आपके किसी भी बस स्टैंड के ऊपर, रेलवे स्टेशन के ऊपर वहां पर पाया जाता है। ठीक है, थोड़ा सा इसको भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित तत्वों में कौन सा अर्धचालक है? अर्धचालक वे होते हैं जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या ना ज्यादा होती है ना कम होती है। मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या ना ज्यादा है ना कम है, और ये ओम के नियम की पालना नहीं करते हैं। ठीक है, अर्धचालक जो है ओम के नियम की पालना नहीं करते हैं, ये चाइल्ड लैंगमूर के नियम की पालना करते हैं। तो प्रश्न के अनुसार जो है अर्धचालक जो है वो आपका सिलिकॉन है, सबसे लोकप्रिय, सबसे ज्यादा काम में आने वाला। ठीक है ना, ये इसका सही आंसर है। एल्यूमिनियम, चांदी और शीशा, ध्यान रखिए ये विद्युत की सर्वाधिक सुचालक धातु है, क्योंकि इसका जो विशिष्ट प्रतिरोध है <clears throat> विशिष्ट प्रतिरोध जो होता है वो कम होता है, ठीक है। विशिष्ट प्रतिरोध को रो से प्रदर्शित करते हैं। शीशा जो है आपकी सेलों के अंदर प्लेटों के रूप में काम में आती है और एल्यूमिनियम ये आपकी अनेका अनेक प्रकार से काम में आने वाली एक धातु है, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सिलिकॉन। और भी जो है आपके जर्मेनियम, गैलियम, सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम, गैलियम, आर्सेनिक, इन सबसे भी आपके अर्धचालक बनाए जाते हैं, ठीक है, इन सबसे भी अर्धचालक बनाए जाते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा सामान्य परिस्थिति में वृक्ष के पत्तों की सरसराहट का डेसिबल स्तर प्रदर्शित करता है? पहली बात तो डेसिबल होता क्या है? डेसिबल जो होता है ध्वनि की तीव्रता, ध्वनि की तीव्रता, इंटेंसिटी को प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। और इसका जो आपका एसआई मात्रक होता है वॉट पर मीटर स्क्वायर होता है, लेकिन जो आपका पॉपुलर इसका जो यूनिट है वो आपका डेसिबल है। डेसिबल जो है वो आपकी ध्वनि की तीव्रता के अंदर काम करता है और ध्वनि की तीव्रता जो है वो आयाम के ऊपर निर्भर करती है। ध्वनि की तीव्रता जो है वो आयाम, यानी कि अगर आई जो है वो आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी डिस्टेंस के वर्ग के, और आई जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी उनके आयाम एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के। तो यहां पर ध्वनि की तीव्रता जो आपको पता चलती है, और ध्वनि की तीव्रता जो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार है, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जो है, जैसे सामान्य पहली फुसफुसाहट, फुसफुसाहट जो है वह आपकी जो है 15 से 20 डेसिबल की होती है, और यही स्तर आपके पत्तों की सरसराहट का होता है, तो लगभग लगभग 20 डेसिबल जो इसका वो सही आता है। 60 डेसिबल डब्ल्यू एच ओ के अनुसार गुस्से में बातचीत, 10 डेसिबल जो है आपके, ये आपके तेज सांस लेने में या बिल्कुल आपके हल्के खराटे वगैरह, हल्के, ज़्यादा तेज नहीं, ज़्यादा तेज नहीं, हल्के खराटे हैं, या आपके पर्दों के हिलने से जो आवाज़ हुई उसके साथ में काम करते हैं। 100 डेसिबल जो है ये होता है आपका मशीन गन, डीजे, टाइपराइटर, फैक्ट्रियों का शोरगुल, फैक्ट्रियों का शोरगुल, ठीक है, फैक्ट्रियों का शोरगुल हो गया आपका। और इसके साथ में आपके हवाई जहाज, जेट, ये सब 100 से लेकर के 110 डेसिबल के पास-पास होते हैं लगभग ये वाले। तो इसका सही आंसर जो होगा 20 डेसिबल होगा, जो ध्वनि की तीव्रता को निर्धारित करता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए इसको एक बार, उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित में से किसका वेग अधिकतम होगा? वेलोसिटी किसकी ज्यादा, वेग किसकी ज्यादा है? कॉस्मिक किरण, प्रकाश किरण, इलेक्ट्रॉन और पराध्वनिक। ध्यान दीजिए दोस्तों, यहां पर आयोग ने जो है वो आपके माना है प्रकाश को, तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड, ठीक है ना, तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड। कॉस्मिक तरंगें भी आपकी एक्चुअल में आपका कॉस्मिक तरंगें हुई या इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता है, ये भी प्रकाश की चाल के बराबर ही होता है। लेकिन आयोग ने केवल आपकी प्रकाश को ढूंढा है, तो इसका मतलब आपका इसी प्रकाश के लिए ही उसने ऑप्शन को ढूंढा है। जबकि पराध्वनिक, इसको बोलते हैं अल्ट्रासोनिक साउंड, ठीक है ना, अल्ट्रासोनिक साउंड जो है वो ध्वनि तरंगों में आती है, इसकी चाल तो इन सब में से कम है। लेकिन यहाँ पर आयोग ने आपके प्रकाश को माना है, तो प्रकाश की चाल है 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, यानी इसकी खोज की थी रोमर ने, ठीक है ना, किसने खोज की थी इसकी? रोमर ने खोज की थी। रोमर जो थे वो इसने खोज की थी। यानी अगर आपका जो यहां पर देखिए तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति, ठीक है, तो तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति, अगर मान लीजिए मैं इसका निशान यहां से हटाऊं तो तरंग दैर्ध्य बराबर यहां कोएफिशिएंट लगाऊं सी बटा आवृत्ति, सी क्या है? प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करूं क्रॉस मल्टीप्लाई से तो lambda into frequency equals to प्रकाश की चाल। तो प्रकाश की चाल इस विधि से किसने निकाली थी? रोमर ने। ठीक है, यानी कि तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति गुणनफल जो होगा वो प्रकाश की चाल को कैलकुलेट करने के लिए रोमर ने इस विधि का इस्तेमाल किया था। तो सही आंसर जो होगा आपका कौन सा हो जाएगा दोस्तों? वो हो जाएगा आपका प्रकाश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसको देखते हैं हम। ध्वनि का वेग अधिकतम किसमें होता है? ध्वनि एक अयांत्रिक तरंग है। ध्वनि एक अयांत्रिक तरंग है, सॉरी यांत्रिक तरंग है, यांत्रिक तरंग है। अभी क्या है कि पीछे प्रकाश देखा ना, वो अयांत्रिक था तो वही दिमाग में यांत्रिक तरंग है। इसको चलने के लिए चलने के लिए माध्यम माध्यम की आवश्यकता है। ठीक है, माध्यम की आवश्यकता है। इसके लिए क्या है? माध्यम की आवश्यकता है आपका। ठीक है ना। और प्रकाश जो है वो सबसे ज्यादा चलता है ठोस में। किसमें चलता है? ठोस में। उससे कम चलता है द्रव में, और उसके कम चलता है गैस में। गैस को यहां पर हम वायु ले रहे हैं, तो गैस यानी वायु के अंदर मैं बात करूं तो 332 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से चलता है। ठीक है, और द्रव जो है आपका इसकी चार गुना हो जाती है, 332 मीटर चार गुना पर स्क्वायर हो जाती है। ठोस जो है वो इसकी 10-15 गुना हो जाती है, पर सेकंड हो जाती है। ठीक है, तो यहां की बात करें, निर्वात में ध्वनि की चाल होती है जीरो, क्योंकि क्या चाहिए उसको? माध्यम। निर्वात तो माध्यम है नहीं। वायु में कितनी चल रही है? 332। जल में कितनी चल रही है? चार गुना। इस्पात क्या है यहाँ पर? ठोस है, 15 गुना चल रही है, तो उसका आंसर यहाँ पर ये हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका ध्वनि की चाल जो है इसके अंदर ध्वनि की चाल को प्रभावित करने वाले कारक भी बहुत सारे हैं जिनको हम क्लास के अंदर देखेंगे, जिसमें तापमान है, आर्द्रता है, घनत्व है, ठीक है, उस सबको देखेंगे।
आइंस्टीन को निम्नलिखित में से उसके किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? आइंस्टीन ने सबसे पहले खोजा था सापेक्षता का सिद्धांत। तत्कालीन समय में एक बहुत बड़ी खोज थी, लेकिन उस समय लोगों के समझ में नहीं आई, तो उनको नोबेल प्राइज इसके लिए मिला नहीं, ठीक है ना, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ठीक है। उसके बाद प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के ऊपर उन्होंने काम किया, तो ये उनका काम जो था नोबेल प्राइज को ले पड़ा। इसका मतलब ये था कि जब किसी विशिष्ट धातुओं पर या विशिष्ट पदार्थों पर सूर्य की प्रकाश किरण गिरती है तो उसमें से आपके विद्युत धारा बहना स्टार्ट हो जाती है, जिसका वर्तमान समय में जो है फोटोवोल्टिक सेल के रूप में प्रयोग लिया जाता है। तो उसके लिए आपको उनको क्या मिला था, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए नोबेल प्राइज दिया गया था। विशिष्ट ऊष्मा सिद्धांत जो होती है, विशिष्ट ऊष्मा क्या होता है आपका कि एक ग्राम किसी पदार्थ का एक ग्राम द्रव्यमान का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने तक जितनी ऊष्मा काम में आती है वह आपकी विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है। ब्राउनियन मोमेंट जो होता है, गति जो होती है वह आपके है ना, जैसे ये गैसों में भी हो रही है और ये द्रव में भी हो रही है। द्रव जब द्रव के अंदर किसी चीज को फेंका जाता है, डाला जाता है, तो वो अपने आप को जिगजैग मैनर के अंदर जो है इधर उधर मॉलिक्यूल को पाता है, जिगजैग रूप में इधर उधर फैल जाता है। वैसा ही गैस के रूप के अंदर भी होता है, ठीक है ना। तो ब्राउनियन गति जो है आपकी गैसों में भी आपको देखने को मिलती है और आपके द्रवों के अंदर भी देखने को मिलती है। जिगजैग मूवमेंट होता है इसमें पार्टिकल्स का। तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया इसका सही, वो बी हो गया दोस्तों, प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए नोबेल प्राइज मिला था इनको। निम्नलिखित में से किसका आविष्कार विल्हेम्स रॉन्टजेन द्वारा किया गया था? रॉन्टजेन जो है वो एक्सरे के लिए, विलियम रॉन्जे, तो रॉन्टजेन जो है वो एक्सरे के लिए काम में लिया था। जैसा अगर मैं बात करूं इसके लिए एक्सरे मशीन इसका सही आंसर है। और रेडियो के लिए मार्कोनी इनके आविष्कारक थे, मार्कोनी। और बिजली बल्ब के लिए एडिसन एल्वा, एडिसन अल्वा या एल्वा, ठीक है, वो थे। तो एक्सरे जो था वो किसकी खोज थी आपके, वो विलियम रॉन्टजन थे। इसलिए एक्सरे की यूनिट भी रॉन्टजन ही होती है। यूनिट भी क्या होती है, रॉन्टजन होती है। ग्रिफिन क्या है? ग्रिफिन इस समय जो है 21वीं सदी के अंदर एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट के रूप में उभरा है। ये आपका कार्बन का नैनो प्रतिरूप है, ठीक है। जैसे हीरा जो है चतुष्फलकीय संरचना के अंदर होता है और हेक्सागोनल संरचना षटफलकीय संरचना आपकी ग्रेफाइट की होती है, और कार्बन 60 जो है वो आपका किसके साथ में, फुलरिन के साथ में काम कर रहा है। किसके साथ में काम कर रहा है? फुलरिन के साथ में काम कर रहा है।
तो ग्रिफिन जो है कार्बन के सिंगल परमाणुओं को जोड़ते हुए जिस संरचना का निर्माण किया गया है उसको क्या बोलते हैं, ग्रिफिन। और ग्रिफिन को अगर पकड़ के मोड़ के गोल कर दिया जाए तो उसको बोलते हैं कार्बन नैनो ट्यूब्स। तो ये जो है कार्बन का नैनो प्रतिरूप है वो आपका ग्रिफिन होता है। वर्तमान समय में इसकी बहुत ज्यादा उपादेयता है। ग्रिफिन 99%, 95% के आसपास ट्रांसपेरेंट होती है, इसलिए वर्तमान में इसका प्रयोग जो है ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर किया जाता है और काफी सारी चीजें जो है इसके साथ बनाई जाती है। ये चांदी से ज्यादा तो होता है आपका सुचालक विद्युत का, और उसी से उससे भी ज्यादा होता है आपके ताप का सुचालक, प्लस मजबूत बहुत ज्यादा होता है, फ्लेक्सिबिलिटी इसमें बहुत ज्यादा होता है। इसलिए वर्तमान समय में ग्रिफिन की जो कार्बन नैनो ट्यूब्स बनाई गई है उससे आपके हाइड्रोजन को संग्रहित करने के लिए उसके अंदर, ठीक है, और पास में बिल्डिंग मटेरियल्स जहां भूकंप ज्यादा आते हैं वहां पर बिल्डिंग मटेरियल्स को भी बनाने के लिए सीएनटी को काम में लिया जाता है। ये ग्रिफिन की उपादेयता होती है। तो आंसर क्या हो गया, कार्बन का नैनो प्रतिरूप। नेक्स्ट, ये समाप्त होता है। ये दो सेगमेंट के अंदर बनाऊंगा दोस्तों मैं, ताकि आपको चारों ऑप्शनों को समझाते हुए मैं प्रश्न को सॉल्व करवाऊं। तो आज पहला सेगमेंट था, इसका अगला सेगमेंट बहुत जल्द हो जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, बाय बाय।